हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो माई चैनल, क्रिएटिव आइडियाज भाई स्वाती तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजे और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होम मेट पीजा बेस की रेसिपी तो आजकल बाहर का भी माहौल ऐसा हो रखा है कि बाहर का खाना पीना खाने में डर लगता है तो अब ही चलिए हम पीजा बनाएंगे तो पीजा बेस घर पर ही तियार करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी पीजा बेस बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक कढ़ाई ली है यहां मैं ओवन में नहीं, मैं कढ़ाई में बना रही हूँ पीजा बेस तो यहां पर मैंने ये एक बड़ा बाउल नमक डाल दिया है इसमें अभी हम इस कढ़ाई को प्री हीट कर लेंगे तो यह नमक डाल दिया है, अब इसके अंदर आप कोई भी स्टैंड जो इसके अंदर आसानी से आ सके और उसमें इतनी जगा बचनी चाहिए कि उसके उपर आप एक प्लेट रख सके तो यह स्टैंड मैंने इसमें रख दिया है, अब मैं इसको ढख दूँगी और 10 मिनिट के लिए आप इसको ऐसा ही छोड़ दीजे, ताकि अच्छे से प्रिहेट हो जाए तो अब हम स्टार्ट करेंगे पीजा बेस के लिए डो बनाना तो पीजा बेस का डो तयार करने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, यह इंग्रीडियेंट्स, मैदा लिया है मैंने, ओल लिया है, यह देखिए यह बड़ा वाला बाउल मैंने मैदा लिया है, यह सॉल्ट लिया है, यह मैंने कर्ड लिया है, दही, यह मैंने यहाँ पर लिया है, बेकिंग सोडा, यह औ All Purpose flower मैदा यानि कि मैं इसमें बैट कर रही हूँ यह करड दही यह फेटली है मैंने इसलिए इसी पतली हो रही है और यहां पर अब मैं यह दो चम्मच वन टेबल स्पून ओलिव ओईल मैं यहां पर यूज कर रही हूँ अब मैं इसमें ये यूज़ कर रही हूँ वन टेबल स्पून बेकिंग सोडा अगर बेकिंग सोडा ना हो तो आप इनों भी यूज़ कर सकते हैं तू टेबल स्पून मैंने इसमें औरिगेनो पाउडर यूज़ किया है यह इसके इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आजाएगा इससे और इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर जरूरत हो तो हल्का सा पानी आड़ करके यह मैंने हाँ पर हल्की सी हाफ ती स्पून शुगर एड़ की है और सॉल्ट डाला है बागी सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका एक बहुत सॉफ्ट हमें डो तयार करना है कि जरूरत के हिसाप से इसमें कड्ड पड़ी हुई है तो इसमें इतना पानी जरूरत नहीं पड़ेगी बहुत हल्का सा इसका एक मचा सा सोफ डो बनाना है हमें कि सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके यह अच्छा सा डो बना लेंगे अब इसमें मैं हलका सा इसको और सॉफ्ट करने के लिए हलका सा और ओलिव उयल मैंने यहां पर यूज किया है कि यह हमारा डो तयार हो चुका है अभी आप इसको कम से कम 20 मिनिट के लिए आप इसको रख दीजिए एक साइड कि अच्छे से देखिए हमारा सॉफ्ट एक्दम रो तयार हो गया है कि अभी इसको बीस मिनिट के लिए कम से कम आप अलग रख दीजिए अब यहां पर मैं एक प्लेट ले रही हूँ मैंने प्लेट यह उसे साब से लिए कि यह कढ़ाई के अंदर आ सके अराम से इस पर मैं थोड़ा सा यह सूखा मैदा डस्ट कर लेंगे थोड़ा सा अलका सा ओल लगाया है पहले उसके बाद यह सूखा मैदा डस्ट किया है इसको चारो तरफ ऐसे फैला लेंगे यह हमारी प्लेट रेड़ी हो चुकी है पीजा बेस बनाने के लिए तो अब चलिए अब हम यह बना लेते हैं पीजा बेस यह देखिए मैंने थोड़ा ही किया है आटा यहां पर मैं इससे दो पीजा बेस बनाने वाली हूँ तो अभी मैं इसको यह दो पार्ट में इसके गोले बना लूँगी थोड़ा सा और मैं इसको ऐसे मूं कर रहे हो हाथों से मैश ताकि और बढ़िया हो जाए सौफ्ट हो जाए फिर से देखिए मैंने इसके हा इसको अच्छे से ऐसे बेल के इसको ऐसे पुरा गोल करके हलका हलका सा यह दस को करते हुए सुखा मैदा इसको बेल देंगे और बहुत जादा पतला नहीं बेलना है इस बात का ध्यान रखेगा इक्वल बेलना है और चारो तरफ से में कि जुप अ करते हम प्युरा फिर हम इसकला करते हैं क् means करी देखिए मुटना हनो घुट गु तरफ से दो घरना है यह भाय है कि देखिए चारों तरफ से एकोली बेलना है इसको देखिए है अभी इतना मोटा ना देखिए बहुत जादा पतला नहीं बेला है मैंने इसको थोड़ा सा मोटा रखा है अब मैं यहां पर ले रही हूँ फोक और फोक की हेल्प से हम इसमें ऐसे छेद कर लेंगे सब जगा इससे क्या होगा यह अंदर तक यह सिख जाएगा अच्छे से और फू लेगा नहीं बीच में से कहीं से भी न इसलिए हम इसमें चारों तरफ ऐसे छेद कर लेंगे जब आप मार्किट से पीजा बेस खरीते हैं तो उसमें भी आपने देखा होगा कि इस तरीके से उसमें छेद हुए रखते हैं तो ये पूरे पीजा बेस पे हम ऐसे छेद बना लेंगे कि अधिये रेदी हो चुका है हमारा अब हम इसको रखेंगे इस प्लेट के उपर देखिए प्लेट हमने अल्रडी रेडी कर रखी दी डस्ट करके तो अब मैं इसको कढ़ाई हमारी ये प्री हीट हो चुकी है बहुत अच्छे से इसको आपको 10 वी से 15 मिनट के लिए हीट करन देखिए को ये बहुत ध्यान से आप इसका धकन अटाईएगा क्योंकि ये पूरी गर्म रहा है इस टाइम है अब मैं ये पीजा बेस इस प्लेट के अंदर रख रहे हूं और इसको धकन लगा के दस मिनट के लिए फिर से पकने देंगे देखिए 10 मिनट बाद अब मैं इसको खोल रहे हूं अगर आपको लगता है थोड़ा सा कच्छा लग रहा है तो आप इसको 2-3 मिनट के लिए और कर सकते हैं देखिए कितना अच्छा बना है ये बिल्कुल ये फूल गया है जैसा हमने ये बेला था उसके हिसाब से रहत बाद है हल्का हल्का फूल गया है यह आप एपने देखा होगा भी हम लोने मेने हलका सा ये मैटा और डस्ट किया है और ये जूसरा मैंने पीजा बेस रख गत दिया है बनने के लिए तो same process के साथ हम फिर से दियार करेंगे तो ये ready है हमारा pizza base तो चलिए आप pizza कैसे बनाना है आप साथ-साथ वो recipe भी आपके साथ शेयर करती हूँ तो यहाँ पर मैंने अपनी दो बार अलग-अलग बनाई हुई videos को add किया है क्योंकि इसमें मेरा बेटा भी मेरी help कर रहा है तो इसलिए मैंने ये वाला पीजा ना इसमें आड़ करके जो other time मैंने बनाया था वो मैं इसमें आड़ कर रही हूँ देखे जा लगाने बाते है? पीजा सॉस और लेड़ो ऐसी कर देख देख को फोल्गवश से अ dá उसमें आड़ा भी दार बेटा इसको ढाले हुण आड़ा ऐसा घ्रलेकは में पन इसमेह तो यह हुआ में थया हुआ है बनसे को साइब जाहा घाजा एड़ाही, सब्चे को स्छेगरा आ एक हस्साली ता कर लाज बैस को देख पर लाज भुचके के से के कर लो Gothic घार के कर दो कि कर देन के आखसे कर आखके कि के युच आब अगी अब अब ऑप al-activan Teacher, Doظ खने बैदे अब अल्किया के रहीं दाले हुटाल होगा अन्यान गदेख इसको रखो और है एक जग नाम डी एक सब जाना इसको बस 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 बागी समिय रटो बागी समिय रटो चलो अब आप कौनसा जाला राखो जाला, अलग अलग जगना डाल, बिटा वेध्यूतों बाउर इस स्टाइब क्या रहें गया हमटाश जो के वरेखी कि यूस्काइब पंकाशेकों कुछ जो कर रहें हैं क्या रहे हमरे बाश चाहिश्काइब तो और अजिए पाल वाला यहां बाहन के अलग अलग टालो अचा अलग लग रग अपर इसको प्रेट करो कर आज तो सब्सक्राइब करें कि अच्छा ज़ह जो लो आज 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 है आज आज़ा जो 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 आज़ा है कि अद्गे आजने गाने लिगा है तोड़ी अगल दाल दें और अचाहा है इनके अपसी कंभी डाल बेते हैं बस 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 अब अब पीज़ दिया अब पनी डालो तो निये फोर पीस लेना बस वान मैं डालो मैं डालो मैं ग्रमा अचो तीक है कोई बात नहीं अहिए बनाल दें ते हो अब आप च्रीज से तोटेश्टाहर थे इसका प्रस्पीश अपसपपद करें वहाँ कि नुर्ण лемरा काई अब भाना ने के आदे अपकूँ ठोड़ गम लग रहा है, और ढालो ठोड़ गम पची अपर याँ अच्छा पड़े होगे क्या बनना चाते हैं प्रकर ? तोड़ बनना चाता हूं सिवा शीरा, आड़े आपको मुझे कहा रहे थी कुछ हो आप शीमबा अच्छा तो हुखो आप बननाने वाले बनाना चाहते हैं जा बनना नाइटगे तो आप बनाना चाहता हम इस यह इसलिए हम गईस पर बिज़ा बनाने आए हमने इसको अभी पहले से वो कर लिया है, ही तर लिया, अब हम इसको इसमें रखतेंगे, अब इसको ऐसी ठापतेंगे, चालो, आपका काम कम्री, तो फ्रेंड्स देखिये, रेडी है हमारा यम्मी यम्मी पीजा, होमेट पीजा विद होमेट पीजा बेस, तो इस पर मैंने ड कीजिए, वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक, शेर और कमेंट की जरूर कीजिए, थैंक्स वर वाचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाइबाई